तो गुड मॉर्निंग स्टुडेंट आए हम इस विद्य में देखते हैं मैथ कि लास्ट एंथ एक्सेसाइज 8.2 पार्ट 3 8.2 का हमने पार्ट 3 करना है इसमें 8 नंब्र कोश्चिन हम सोलू करेगे देखो 8 नंब्र कोश्चिन यह हमें गिवन है 17 ब्रेकट में 2-1-7x 5 ब्रेक से मिल्टिप्लाई करें तो 17 एक्स अपोन 1-7x 5 को एक्से मिल्टिप्लाई करें तो 5 एक्स 5 को 12 से मिल्टिप्लाई करोगे तो 60 अपोन 7 एक्स माइनस 1 is equal to 8 तो यह आपके पास value आ गई है ठीक है तो अब आपके गरो 34 माइनस 17 एक्स और यह 1-7x प्लस 5x प्लस 60 इसको भी सेम रखो यहां से डिवाइट से माइनस कॉम्बन ले लो माइनस कॉम्बन लेने का मतलब क्या होता है कि आपका जो हो गया है माइनस वाली value positive हो जाएगी 1 positive हो जाएगा और 7x negative इसी कोई बोलते है माइनस कॉम्बन लेना ठीक है न यह हमने इसलिए प्लस और माइनस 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 ब्रैकेट में 5x प्लस 60 और डिवाइड में दोनों का यहां चला गया प्लस माइनस क्या होगे माइनस होगे ठीक है तो आपके बास यह value आगे ठीक है तो अब आप क्या कर सकते है तो अब आपके कर सकते हो 34 माइनस 17 एक्स इसकी ब्रैकेट अपन कर लो 5x माइनस 60 वन बाइनस का सावन एक्स इस इक्वाल टू एट तो 34 17 और फाइफ के लोगे 22 एक्स माइनस 68 और यह वन माइनस का सावन एक्स ठीक है न यह हमारे पास value आगे यह दूसरी साट जा कर दो आपके बास क्या होगे देखो 17 और 522 अब देखे 34 माइनस 60 तो 34 माइनस 60 कितना प्लस माइनस माइनस इसके आगे कोई शाहिक नहीं तो प्लस प्लस माइनस 60 में ज़े 34 लेस कर दो कितना उचे जाएगा आपके पास माइनस का 26 औरियो माइनस का 22 अग्स एक को 1 से मिलिटिप्लाइ करेगे 8 एक को 7 से मिलिटिप्लाइ करेगे 56 तो आपके बास आजाएगा माइनस का 22 एक अक्स या धोश दूनुनें एक अखरफ कर लो प्लस का 56 है 8 और यह 26 इदर है तो आपके पास वैल्यू आ जाएगी इस में से 6 में से 2 गया 4 5 में से 34 एक्स और यह भी 34 तो एक्सी वैल्यू आपके आजाएगी 34 divided by 34 तो यह आ यह आपके कुशन का अंसर है ठीक है सुट ओके तो वैरिफाइए आपने खुद कर लेना है ठीक है न बस आपको लेफ्ट हैं साइड में लिपूट करने एक्सी और टाइट हैं साइड में पूट करने है और एंसर आ जाएगा ठीक है तो देखिए यह कुशन हमें गिवन है 9 तो हम कैसे सुल्व करें कि देखो 4x-3 10x-9 और यह आपको गिवन है फाइफ इसका आप हंडर्ड जोबर डिवाइड में लगा दो क्योंकि पॉइंट के बाद कितने डिजिट है वान और तो तो हंडर्ड इसका डिवाइड में लगा दिया फाइफ इंटू 25 यहांपर लग जाएगा ठीक है ना हंडर्ड से हंडर्ड कट तो यह आपको पास वाल्यू आगया 4x-3 10x-9 और 5 by 25 ठीक है यह हमार पास वाल्यू तो आप इसे लिख सकते हैं 4x-3 10x-9 525 यह हमार पास वाल्यू बस अब आपको क्या कर लेना है इसको जब हमार पास इक्वल टू का सा और डिवाइड में वैल्यू हो तो बाय क्रोश मुल्टिप्लिकेशन तो बाय क्रोश मुल्टिप्लिकेशन आप इसको सोलो कर लीजिए 5 ब्राइगेट में 4x-3 यह 5 इदर मुल्टिप्लाय हो जाएगा यह 9 इससे 1 ब्राइगेट में 10x-9 तो 5 को 4 से करूए 20x 5 को 3 से 10x-9 तो 20x यह 10x less हो जाएगा-9 यह 15 इदर आगे एड तो 6 और यह 10x तो एक्सिए लोगा जाएगे 6 वैट 10 मेंस 3 by 5 तो x is equal to 3 by 5 यह ही आपके वेश्चन का अंसर है वेरिफिकेशन आप स्टुएंट कुद करोंगे ठीक है ना तो काफी टाइमिंग लग जाएगा इस कुछन को कम्लीट करने में ठीक है तो यह वेरिफिकेशन में अगर किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो फीडियोस में देखना पहले उस फिर जो आप वेरिफिकेशन कर सकते ह जो पूर्ब तो एक्स माइनस 3 माइनस 4 एक्स इस इक्वल टू 1 बैट यह हमें कर शोन वियुक्चिन आप इसका गैसे सबनु गरूए ट्री डिवाइड में 2 एक्स माइनस ब्रैकिट ओपन किते 3 माइनस प्लस प्लस वर एक्स और यह वान वा ऑई 3 तो 3 अपोन में 2 प्लस 4 6 X मैनस 3 इस इक्वल टू 1 बाइ 3 रोज मुल्टिप्लाइ करो दोसको तो क्या जाएगा हमरे पास 3 मुल्टिप्लाइ 3 इस इक्वल टू 1 मुल्टिप्लाइ 6 X मैनस 3 यह हमरे पास बाल जबाए तो 3 3 is a 9 और यह 1 से इसको मुल्टिप्लाइ करोगे 6 X 1 से 3 को करोगे तो 3 से इम ही आ जाएगा ठीक है तो यह आगे 9 3 जो वो लेफ्ट में आके add is equal to 6 X तो X value value one side हो गया right में और भी next value value left side में तो 6 X is equal to 12 तो X value कहा जाएगे 12 आए 6 6 बंजा 6 तो X is equal to 2 यह ही आपके बेशिन का अंसर है ओके स्टूर next देखते है 5 ब्राइकेट में X plus 6 15 ब्राइकेट में 2 minus X 3 X minus 1 is equal to 2 तो यह आ जाएगा 5 को X इमल्टिप्लाइगर होगे 5X 5 को 6 से मुल्टिप्लाइगर होगे 30 15 को 2 से मुल्टिप्लाइगर होगे 2 और माइनस और माइनस प्लस 15 को X से गरोगे तो 15 X और यह 10 3 X minus 1 इस से मुल्टिप्लाइगर तो यह आ जाएगा 5 X plus का 30 minus का 15 to the 30 और प्लस का 15 X 10 को 3 से गरोगे तो 30 X 10 को 1 से गरोगे तो 10 यह आपके बास वास वाल्यो आई 5 X plus 15 X कितने होगे 20 X 30 30 less का रहा जीरो और 30 X minus 10 तो X वाल्यो इदर भी है X वाल्यो इदर भी 20 X यह 30 X लेफ्ट में आगे माइनस हो जाएगा और यह माइनस का 10 यह हमारे पास वाल्यो आ रहे है तो आप इसे लिख सकते हैं माइनस का 10 X तो इसमें हम पहले ही cross multiplication करते हैं by cross multiplication cross multiplication कर होगे तो यहाद है माइनश एपेडिक साथ मुल्यो इसको मूलिपलाय अलग टैमा जाकिक सथ होगा माइनस झाना सव पो एक यहाद एक Maximum कu एक ड़न के सको का सुसिख स्शिघत when required 19 15 माइन समिफ माइनस प्लस याट अप रहत हुब दो एक स्च पीह और एक्स को 3 के साथ करूए तो 3 एक्स, 3 को 4 को एक्स करूए तो 4 एक्स, माइनस और माइनस प्लस, 4 त्री जाट 12, तो यह हमारे पास वैल्यू आ रही है, ठीक है, स्टोड़, तो अब आप क्या लिख सकते है, एक्सिस हेर, देखो, 6 और 5 कितने हो जाएगे, 11 एक्स, प्लस 30, धिल द्यांति, एक्सिस में 1,ied सटी और 4 कितने हो जाएगे, 7 एक्स, ठीक ऐना, माइनस का थी, माइनस का फूर, तो यह माइनस का छी, 7, तो अब आप एक्स याली फेक्स याली फेक्स, एक्स वाली प्ने ली यह तो यह सारी वाली लेफ्ट में कर लिजूए, ॉय सारी वा कुलस करेगा तो आपके पास क्लाच का आछाएगा और यह 12-30 क्लाइगा 54 taking आपके बास वाल्य आजाएगी नेगटिव नेगटिव काट तो एक्सिवल्व 28 वाइफ फॉर फ़र बंजाफ फॉर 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 सेवन ट्वन ट्रैक्सिवल्व 7 वेरिफिकेशन आपने कुद गर लेंगी है स्टुडेंट ठीके न तो इस वीडियो में हम इतना ही देखते हैं नेक्स्ट करते हैं आगे कि ओके स्टूर्ड गुडबाई